इस वीडियो में करेंगे हम कक्षा नौवीं का प्रश्नावली तेरह दशमलव दो से प्रश्न नंबर एक। इसमें कहा गया है ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर वाले एक लंब वृत्तीय बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल अठासी सेंटीमीटर स्क्वायर है। बेलन के आधार का व्यास ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपको कहा गया है एक बेलनकार है और उसका जो है ऊंचाई जो है यानी हाइट चौदह सेंटीमीटर है। यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी जो ऊंचाई है हाइट चौदह सेंटीमीटर है और इसका जो है आपको को वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल अठासी सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है। तो आपको इसमें बोला है इसका जो आधार व्यास है वो ज्ञात कीजिए, यानी इसके नीचे का आधार का व्यास, व्यास यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का जो है कुल कितना लंबाई है व्यास। बीच में जो हम अगर यहाँ पॉइंट रखें तो ये इसका त्रिज्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक इस तरीके से ये त्रिज्या हो गया और ये पूरा यहाँ से यहाँ तक पूरी लंबाई जो है व्यास हो जाएगा। तो वही आपको व्यास बताना है। तो सबसे पहले आप इसमें लिखोगे बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो इसका हल शुरू करते हैं। देखिए बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना दिया गया है, अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ हम लिख देंगे अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर। उसके बाद बेलन की ऊंचाई लिखेंगे, जैसे यहाँ दिया गया है चौदह सेंटीमीटर, तो यहाँ लिख देंगे बेलन की ऊंचाई यानी कि एच कितना है, चौदह सेंटीमीटर। ठीक है, तो अब लिखेंगे हम इसका बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जो फॉर्मूला लगेगा, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टू पाई आर एच और बराबर में अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, देखिए यहाँ से हम जो है इसकी जो है सबसे पहले त्रिज्या निकाल लेंगे यानी आर निकाल लेंगे, और आर का जो डबल है वो व्यास होता है, त्रिज्या का डबल। तो बाकी का जो हमें वैल्यू है पता है, पाई की जगह हमें रखना है बाईस बटा सात और एच की जगह रखना है चौदह। तो बाकी जो वैल्यू होगा इधर से इधर शिफ्ट हो जाएगा और सिर्फ इधर आर रहेगा, तो यहाँ से आर का वैल्यू आ जाएगा, तो हमारा जो है व्यास भी आ जाएगा। तो इसको आगे करते हैं, टू इंटू पाई की जगह क्या आ जाएगा, बाईस बटा सात गुना में आर, आर हमें नहीं पता तो आर की जगह आर ही लिखेंगे, गुना में एच, एच कितना है चौदह सेंटीमीटर बराबर में अट्ठासी। देखिए सात एकम सात, सात दूनी चौदह, तो यहाँ देखिए अब ये जो है गुना हो रहे ऊपर के जितना भी है, तो पहले ये गुना हो जाएगा बाईस दो से, तो बाईस दूनी चौवालीस, फिर चौवालीस जो है दो से गुना होगा तो अट्ठासी, अट्ठासी हो जाएगा, अट्ठासी और गुना में आर बराबर में अट्ठासी, ठीक है। तो यहाँ से जो है हम अट्ठासी इधर गुना में है उस साइड भेजेंगे तो भाग में चला जाएगा, तो यहाँ पे आर बराबर में अट्ठासी बटा में अट्ठासी, तो अट्ठासी एकम अट्ठासी, अट्ठासी एकम अट्ठासी, एक बटा एक, एक बटा एक का मतलब होता है एक, एक, तो आर कितना आ गया एक सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसका हम, तो इसका हम व्यास निकालते हैं, तो व्यास जो है इसका डबल हो जाता है, तो यहाँ हम लिख देते हैं बेलन का आधार व्यास। देखिए आधार व्यास मतलब डी, यानी कि टू आर, यानी टू इंटू आर, आर कितना है वन, तो यहाँ आ जाएगा टू वन जा टू, यानी टू सेंटीमीटर। तो बेलन का आधार व्यास कितना हो जाएगा टू सेंटीमीटर। यही इसका आंसर है।